अजगे है और कोई कुछ बोले या ना बोले लएकिन मैं एक आठीज कह दूं के हमारा नेक्स कोच कॉन होने वाला है मैत्यू हीडन Menden वनने वाला है आप यह लिख के रख लो जिस तरीके से इसने पैरंट उते हैं भचो ले ज़े चलते हैं जनल कि मैजे कि मेरे बच्छी कोई बुराई ना करे को उखना लगे कुछ ना करे को चोट नना हो वैसे लेकर चल रहा था वाला आप मैच से पहले कि उसकी जो पैस कॉछ्छी तिया उसने कहा है जबरदस तरीक कि भाई जब मौसम तो हमें सब को पता है कैसा होता है जब खामोशी होती है उसके बाद आता है तुफान वही होने वाला है बाबर रिज्वान के साथ कि यार बात है बने ने सब को डिला कर दिया सब को बोला भाई घर जाओ टेल लेने ठीक है ना कोई बुराई नहीं कर सकता इस तक बाबार रिज्वान की कानी खता हुआ जब क्या बात है उसके बाद सेक्टीन चीज जो मुझे मैंने क्यों बोला कोच इसलिए बनने जा रहे ह जब रिजब वो आउट हुआ था और जब डग आउट बढ़ा रहे तो जो हस्त किया है मुझे जाना था किसको जाना कौन है क्या हो क्या रहा है पर चले कुछ तो उसने देखा मैथ्यू हेड़न की तरफ मैथ्यू हेड़न सही लाया कि हाँ फिर वो चला गया मतलब इसका पत मैथ्यू हेड़न सही लाया बाकी किसी कोई हिम्मत नहीं बोलने की क्या होने वाला है उसने बढ़ा तुम जा रहे हो तुम जा रहे हो बस अदम अभी तो सिर्फ कंसल्टर ने पाकिसाइटीन के दर लेकिन मुझे मैं कह सकता हूं कि आने वाले वक्तों में क्यूंकि वैसे ह हमारे यह जो वह अच्छा चलता है हमारे जभी फॉर्ण कोच आता है तो मुझे लग रहा है कि डेफिनिटली डेफिनिटली जो है ना हैट कोच में चेंज होगा या तो पर्मनें इनको जो है ना बैटिंग कर से जाएगा लेकि ज्यादा चांसे यही लग रहे है मुझे कि कामली बात करना है वो नजर आया पर टीम के अंदर जब अंदर मैदान में गई है जिस तरीके जो पैशन था ना देख ता बॉलिंग के वग इतना एक एफर्ट जो लगा रहे थे कि मदल एक तो हमारा शाहीन बहुत तरीके से वापस आगिया है पहले और मैं दुबारा वि पहला आउट नियू अपाय ने आउट दिया आउट नियू और सेकेंट आउट हो गया तूसरी वाल तीसरी वाल पर गिना तो यानि कि हमारा शाहीन जो बहुत फुल सेलेंडर में जो है ना फुल फुल रिस चला रहा है तो वह बहुत जबरदस बात है लेकिन जो मेरे जिसमेंट दाना कि हा यहां एंगे जेन पहुत कर रही है और आज यह सोच किया जीत के जाना है वह था जो कौनवे जो उनका था उन इसके उसकर अफनार नथा तो कि ओशना वह नहीं उससे पहलीग्र प्वाली और तो जो शदाम कियी थी तो शर्धब में डाइफ तो आप इस चीज से वहां मुझे लगाता है जो फिल्डिंग एफर्ट था ना वो सब कानी खतम भाई पाकिस्ताना जो है ना केलने के लिए और आगे सा बढ़ी आओ तब तबाई होने वाली है तो ऐसे खेला वाई रोड़ा दोने उनके जो जो में बैट्समें इनका में डर सकते हैं वो था कॉन वे और फिलिप्स दोन नेके दोनों गोटों निकाल दिया हमारे इस दोनों भी को डिया ने उसका यों से ने कहले कि इरफिजने सब्सक्रांइब कर सकते हैं तो फिर निया पर यह अब में फेरी पर्ल्ड, प्रेवर, वह भाई कुछ उने वाला है। अरे भाई, नो हम को पता है निफवर, नो हम भी बोल रहे है। पता है कि यूड में पता है जाए कि इंडिया आने ये का इंगलेंड और पाकिस्तान का वल्लक का फाइनल हुने वाला है। कुछ अपनी गड़ फीलिंग बता रही है पता रही है कि इतनी सही हो सकती है लेकिन है कुछ-कुछ पेट में से वाद आ रही है न अपने अंदर से लेकिन यार बहुत बहुत मैच हुआ जिस तरीके से पूरी टीम ने खेला मतलब आपके आप इतना अच्छा खेलते हैं तो स बुज़ोरी नदर आने जाते हैं यही चीज बहुत इंपॉर्टन चीज होती है हम ने आज देखा निउजमें की टीम पूरे वल्लक पके से तीन केच चोड़े थे और आज के मैच में सिर्फ आज के मैच में तीन चोड़े उन्हों । इससे अंदर लगए लगषा खेलते नहीं है अभी हम चोटे लोगे कुछ होने दो यार क्या गड़ है यार लेकिन यार मैच बहुत चा हुआ काइंड वन साइड था सेमिफाइनल मुझे वो याद आगी है चैंपिन ट्रॉफी वाला जब मोहमध हफी चुक लगा है कि हमें जिताया था और वो वन साइड मैच इंगलंड के खिला हम जीते तो मुझे वैसा ही लगा मैच कोई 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 पैनिक नहीं कोई कोई टेंशन नह सबाओं जो यह बहुत ही बहतरीन चीज है तो अब नेक्स उसके लिए क्या है कि दुआ यह करनी है कि कोई भी आ जागा है है यह कऊओंका इंडिया या इंग्लेंड आब आब कोई भी आए पाकिस्तान उस स्ट्रेंथ से खेले फेकिसारी वीक्निसे सामने वाली टीम में न मिजबत आपके और आप इतने स्ट्रॉंग हो के सामने लगा सोचे फ़दवा कुछ करने के लिए और जब तक हमारे पास यह तरह के जो कोच और यह लोग मौजूद है टीम मेनेजमेंट जो वहां काम कर रही थी जो वह लोग हैं मुझे बड़ी खुशी हुई देखिए कि हर बंदा हरे चैनल से वही दिखा रहे हैं कि प्रेस कॉन्फरेंस में हेडिन ने क्या कहा था अब यह बहुत बड़ी बात है हर जाए वो अपने बच्चों प्रटेक्ट कर रहा था है कोच से नहीं होता है कि पड़ेस को प्रटेक्स करें कि बहुत अजला बहुत चीज बाइतारी ऐस हो पहल है यह बहुत 맞़ अच्छा छीज़ा बेडनी को जा यह बहुत लोग हैने के बहुत हले बैद ही जयत चानल और और जीज़ के आने लगता है पटा के भाड़ेंगे कि अम लोग पता नहीं है क्या करेंगे लेकिन देखते हैं कुछ यो अच्छा ही करेंगे तो आज के लिए इतना ही अपना ख्याल रखियेगा और बहुत इंजोई की जगा आज करें क्योंकि अभी पता नहीं है किस कौ बरुटार भाड़े मना रहे हैं तो मनाओ है थीक अपना ख्याल लगना और दोबारा मिलते हैं अगली वीडियो में है कि अ कि अ कि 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 कि